Hello everyone, welcome back to my channel Aapki Mini. आज हम एक बार फिर हाजिर हैं आप सबके सामने एक बहुत ही शानदार जॉब अपडेट के साथ। ये जॉब अपडेट स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको अपना करियर Airport Jobs में करना है। Airport jobs मतलब जो इंडियन एयरलाइंस में अपना करियर बनाना चाहते हैं, स्पेशली केबिन क्रू में अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर फ्रेशर्स की हायरिंग भी काफ़ी अच्छे तरह से की जा रही है, मतलब फ्रेशर्स को ही हायर कर रहे हैं। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्रेफरेंस आपको मिलेगी क्योंकि ये प्रॉपर ट्रेनिंग आपको देंगे आफ्टर सिलेक्शन। मेल फीमेल दोनों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्यों मैंने बोला है मेल फीमेल, क्योंकि कुछ ऐसी इंडियन एयरलाइंस हैं जो सिर्फ मेल्स को ही लेती हैं, जो मेल्स एंड फीमेल्स दोनों को लेती हैं, एंड कुछ ऐसी इंडियन एयरलाइंस हैं जो मेल्स को नहीं लेती हैं। जैसे कि बात करें एयर इंडिया और इंडिगो तो कभी भी मेल्स को हायर करता ही नहीं है। और अगर हम दूसरी तरफ बात करें इंडियन एयरलाइंस की, जो मेल्स एंड फीमेल्स को हायर कर लेते हैं वो है स्पाइस जेट, विस्तारा एंड अकासा। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सबके लिए एंड अपना करियर Airport Jobs में अप्लाई, अ, स्टार्ट करने में। अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा पहले ही, बिकॉज लास्ट डेट बहुत ही नज़दीक है, इलेवेंथ ऑफ सितंबर, सिर्फ दो दिन है आपके लिए। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं और अरेंज करके फॉर्म ज़रूर भर देना, रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लेना। मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में डिटेल में कि आपको कैसे अप्लाई करना है, क्या आपका काम रहने वाला है। Official ID, official email ID भी शेयर करूंगी, जिसमें आपको उस ईमेल आईडी पर ही अपना, अ, डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना है, जो कि आपको डिटेल में बताया जाएगा। एंड कुछ इंटरव्यू की टिप्स भी बताई जाएंगी, सो एलिजिबिलिटी के साथ साथ। तो वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें कि आपको किस टाइप की जॉब्स चाहिए, आप किस टाइप, किस टाइप की जॉब्स ढूंढ रहे हो। एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि हम डेली आपके लिए जॉब्स लेकर आते हैं, work from home, work from office, work from mobile, part time jobs. तो इन जॉब्स को आप मिस ना करें, इसके लिए आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना पड़ेगा and hit the bell icon. उसके अलावा, अ, बढ़ते हैं जॉब अपडेट की तरफ। तो डिस्क्रिप्शन में जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सिर्फ एक ईमेल आईडी दे दूंगी, आप चाहें तो वीडियो में ही नोट डाउन कर सकते हैं ईमेल आईडी। Akasa Air की बात करें तो Akasa Air आपने नया नया नाम सुना होगा, एयर इंडिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, इन सब का नाम तो आपने काफ़ी बार सुन लिया होगा। Akasa Air का नाम क्यों नया है? क्योंकि ये 2022 में ही, अ, फाउंड की गई है, नई, अ, एयरलाइन है। इसके स्पाइस जो भी स्पेस क्राफ्ट्स हैं वो सारे के सारे नए हैं और काफ़ी अच्छा ग्रो कर रही है, काफ़ी अच्छे इसके पर्क्स एंड बेनिफिट्स भी दे रही है अपने एम्प्लॉयज़ को। रिलायबल है इसकी सर्विसेज, अफोर्डेबल भी है जो भी पैसेंजर्स हैं उनके लिए। अभी ज्वाइन क्यों करना चाहिए आपको अकासा? क्योंकि यहाँ पर आपको कॉम्पिटिटिव सैलरी पैकेज मिलेगा, काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज मिलेगा। अप्रॉक्स आपको थर्टी थाउजेंड टू नाइन्टी थाउजेंड तक आपकी सैलरी जा सकती है। यहाँ पर क्या होता है ना, बेस सैलरी होगी, मतलब आपकी बेस सैलरी तो twenty five to thirty thousand ही होगी। इन हैंड तो आपको twenty five to thirty thousand ही मिलेगा। लेकिन क्या होता है ना कि ये फ़्लाइट के हिसाब से भी आपको पे करते हैं पर फ़्लाइट। फॉर एग्जांपल एक फ़्लाइट जो होगी वो छः से सात घंटे की होती है, राइट? तो अगर मान लीजिए आपने डोमेस्टिक फ़्लाइट ली है, मतलब आप डोमेस्टिक फ़्लाइट में हैं तो आपको थ्री फिफ्टी रुपीज़ मिलेंगे पर आवर की, आ, मतलब थ्री फिफ्टी रुपीज़ एक घंटे का, per hour three fifty rupees. And domestic के लिए अगर आप इंटरनेशनल फ़्लाइट करते हैं, फ़्लाइट में जाते हैं तो फोर फिफ्टी रुपीज़ मिलेगा। तो इस तरीके से, और एक जो फ़्लाइट होती है वो सात आठ घंटे की तो होती है एटलीस्ट। तो इस तरीके से आप अपना महीने का एक इंसेंटिव के तौर पर काफ़ी अच्छा अर्न कर सकते हो। उसके अलावा आप कहीं भी जा रहे हैं, आपको उसके अलावा मेडिकल इंश्योरेंस भी मिलेगा, ट्रैवल बेनिफिट्स भी मिलता है to for you and your family. कहीं भी आप जाते हैं स्टाफ ट्रैवल बेनिफिट भी मिलता है, जैसे रेलवेज़ में मिलता है सबको, ऐसे ही एयरलाइंस में भी मिलता है। कन्वीनियंट ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ दी जाएंगी आपको, प्रॉपर कोई आपका जहाँ भी घर होगा, जहाँ भी आपकी पोस्टिंग होगी, वहाँ से आपको एक कैब दी जाएगी, एक प्रॉपर कन्वीनियंस दे दिया जाएगा जो आपको टाइम से एयरपोर्ट पहुँचाएगा, जिससे कि आप लेट ना हो। Lay over and dead head allowance भी मिलेगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये अभी जो हायरिंग हो रही है वो न्यू दिल्ली के लिए हो रही है, तो मान लीजिए आपको किसी काम से चेन्नई जाना पड़ रहा है आपके जॉब के उससे ही, राइट? तो ये आपको वहाँ चेन्नई में रुकने का, खाने का सारा कुछ अलाउंस भी आपको देंगे। अभी प्रोफाइल के बारे में समझ लेते हैं। प्रोफाइल जो है air Akasa sorry Akasa Air is looking for individuals who can bring a genuine smile, warmth, passion. Cabin crew का जॉब है यहाँ पर। As a cabin crew member you will play a vital role in ensuring passengers have a safe and memorable journey. तो यहाँ पर केबिन क्रू का काम है, आप सभी को पता होगा केबिन क्रू का काम क्या होता है, पैसेंजर्स को सर्व करना, पैसेंजर्स का ध्यान रखना, या किसी भी पैसेंजर का कुछ भी सिचुएशन है उसको डील करना। अगर कभी-कभी क्या होता है कि पैसेंजर्स कुछ-कुछ होता है जो घबरा जाते हैं, उनको टेक केयर करना, मतलब उनको थोड़ा हिम्मत देना या इन शॉर्ट उनको समझाना और मेंटेन करना चीज़ों को।
फ़्लाइट के अंदर। ये सारे कुछ छोटे छोटे रूल्स हैं। जब आप यहाँ पर ट्रेनिंग लेंगे आपको सारा कुछ डिटेल में ट्रेन किया जाएगा, क्योंकि ढाई से तीन घंटे की इनकी प्रॉप तीन महीने की, ढाई से तीन महीने की इनकी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, स्ट्रिक्ट क्या करना होगा आपको ये देख लीजिए यहाँ पर। Strict adherence to safety safety procedures and regulations. तो कस्ट जो भी आपके पैसेंजर्स होंगे उनकी सेफ्टी की जिम्मेदारी केबिन क्रू की ही होती है। Staying updated on aviation rules, जो भी एविएशन रूल्स हैं, कंपनी की पॉलिसीज़ हैं, उसको अपडेट उस वो जानना चाहिए, वो आना चाहिए उनको। Maintaining a professional appearance, conducting in flight sales to enhance revenue, ensuring efficient service delivery, जो भी आप सर्व uh, कर रहे हो वो प्रॉपर होना चाहिए, इंश्योरिंग ऑन टाइम परफॉर्मेंस होना चाहिए, and reporting any issues to in flight manager. In flight manager भी होते हैं, उनको कोई भी प्रॉब्लम आती है उनको रिपोर्ट करना है। क्वालिफिकेशन, हमारे मतलब की बात ये है इनको क्या क्या चाहिए, तो इंडियन नेशनैलिटी होना चाहिए, उसके लिए आप कोई भी एक वैलिड, कोई भी नहीं, आपके पास पासपोर्ट भी होना चाहिए, पैन कार्ड भी होना चाहिए एंड आधार कार्ड भी होना चाहिए, तीनों चीज़ें होना चाहिए। मिनिमम आपकी एज 18 इयर्स होना चाहिए, up to 28 years for freshers. एक एज लिमिट दी है कि अगर आप 28 इयर्स के हो, फ्रेशर हो, तब आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर ट्वेंटी नाइन्थ वाले 28 से ऊपर की एज के लोग फ्रेशर्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप एक्सपीरियंसड है तो आपका age minimum max to max 35 years तक होना चाहिए, ठीक है। हाइट 155 सेंटीमीटर होना चाहिए फीमेल्स का एंड मेल्स का 167.5 सेंटीमीटर्स। उसके अकॉर्डिंग ही वेट भी होना चाहिए। मिनिमम एजुकेशन 10+2, जो 12th पास है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश में थोड़ा सा पकड़ अच्छी होना चाहिए, fluency in English and Hindi, medical fitness होना चाहिए, जो भी मेडिकल फिटनेस के स्टैंडर्ड्स हैं। टैटूज़ बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, सो प्लीज़ मेक श्योर कि टैटूज़ ना हो। To succeed in this role क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड हैं, team work, adaptability, empathy, problem solving, effective communication. तो इनमें से कुछ चीज़ें आप अपने ध्यान रखिएगा, ये रिक्वायरमेंट्स हैं, तो at the time of interview ये सारी चीज़ें वो नोटिस करेंगे एंड आपको ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का। Location New Delhi NCR. Important points क्या है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना आपका बहुत ज़रूरी है। Online registered candidates who meet our requirements will receive an invite. तो जैसे ही आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं उसके बाद आपको एक ये इनवाइट भेजेंगे इंटरव्यू का। वहाँ पर आपको ये वेन्यू बताएंगे कि आप कहाँ पर आपको आना है, इंटरव्यू का क्या डेट है, क्या जगह है, ठीक है, और क्या स्लॉट है, ये सारी चीज़ें आपको उधर ही बताएंगे। Please do not register if already register. अगर आपने पहले रजिस्टर किया है, तीन महीने अभी नहीं हुए हैं आपको, तो आप दोबारा यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हो। थ्री मंथ्स का कूलिंग पीरियड होगा, थ्री मंथ्स के बाद आप अप्लाई कर दीजिएगा।
The last day to register is eleventh of September. आपको यहाँ पर एक वेबसाइट दिख रही है, अगर आप रजिस्टर नहीं कर पा रहे हो तो आप अपना सीवी भेज सकते हैं cabin crew careers at the rate Akasa air dot com. मैं आपको सजेस्ट करूँगी, मैंने कोई लिंक नहीं दिया है रजिस्ट्रेशन का, बेटर है कि अगर आप इनको मेल कर दें इस मेल आईडी पर, दैट विल बी बेस्ट. ठीक है, तो मेल कर दीजिएगा अपना सीवी एंड सीवी में ये जो स्किल्स इन्होंने मांगी है ना, इनसे रिलेटेड थोड़ी बहुत चीज़ें ज़रूर ऐड कर देना। ट्रेनिंग, उसके बाद क्या होगा, इंटरव्यू के टाइम ये सारे राउंड्स होंगे, ग्रूमिंग चेक, ग्रुप डिस्कशन होगा, पर्सनल इंटरव्यू, फाइनल इंटरव्यू। तो इसमें क्या रहना है, आपको वेल प्रिपेयर्ड रहना है। जो भी एयरलाइंस की चीज़ें हैं थोड़ा-थोड़ा सब जगह से एयरलाइंस के बारे में पढ़ लेना है, उनकी वैल्यूज़ के बारे में पढ़ लेना है और अपना पैशन, मतलब एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए। वो उन वो क्या देखते हैं कैंडिडेट में ट्रेनिंग, तो वो ऑटो ऑलरेडी देंगे ही आपको, राइट। तो कुछ चीज़ें ये देखेंगे कि आप कितने अच्छे हो, कितना अच्छे से अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हो। Demonstrate effective communication skill, communication skills तो फॉर श्योर चेक करेंगे ही। Highlight your problem solving abilities, तो यहाँ पे हो सकता है कोई एक टाइप का सिनेरियो मिल जाए आपको कि अगर फ्लाइट में ऐसा कुछ हो गया किसी पेशेंट के साथ, आ, किसी पैसेंजर के साथ, तो आप कैसे डील करेंगे या आप कैसे हैंडल करेंगे। Show your adaptability and team work spirit. How to apply, वो वही है, बेस्ट है कि यहाँ पर आपको cabin crew careers at the rate Akasa dot com, Akasa air dot com पर अपना रेज्यूम भेजना है। उसके साथ ही साथ रेज्यूम भेजते टाइम मेल आईडी में ही आप एक अपना पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ज़रूर अटैच कर दीजिएगा। तो यही है तरीका अप्लाई करने का। एंड इंटरव्यू में बिल्कुल आप क्या कर सकते हो, आप यूट्यूब पर काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ ऑलरेडी पड़े हैं, एयर इंडिया, Airport Jobs, ये सारे इंटर, इंटरव्यूज़ करके सर्च कर लेना एंड थोड़ा सा वहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ऐसी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करना चाहिए। चाहे भले ही इसके लिए आपको वर्क फ्रॉम ऑफिस हो, वर्क फ्रॉम होम ना भी हो तो भी चलेगा, लेकिन करियर बहुत अच्छा है यहाँ पर। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर देना है, क्योंकि बहुत जल्दी रिवर्ट भी आता है एंड ज़्यादा इनकी रिक्वायरमेंट्स नहीं होती हैं। तो यही था आज का जॉब अपडेट। अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, अपना career airport jobs cabin crew में बनाना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching.